अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट डेब्यू की दोनों पारियों में आठ आठ विकेट लेने वाला भारत का पहला गेंदबाज, टेस्ट डेब्यू पर 16 विकेट चटकाने वाला दुनिया का दूसरा गेंदबाज, फर्स्ट क्लास डेब्यू पर भी लिया था फाइव विकेट हॉल। पहले भारतीय गेंदबाज जिन्होंने लगातार तीन वनडे में लिए चार चार विकेट। भारत का वह गेंदबाज जिसने बिना ब्रेक लिए फेंक दिए उनसठ ओवर। दोस्तों, cricket में leg spinner का अपना रुतबा होता है। Shane Warne हो या फिर Anil Kumble, दोनों को महान खिलाड़ी कहा जाता है। स्पिनरों का cricket की दुनिया में अपना अलग ही महत्व है। हर टीम में वो एक तुरुप के इक्के की तरह होते हैं। इनकी खास बात यह होती है कि ये गुच्छे में विकेट लेते हैं। एक या दो विकेट से इनका पेट नहीं भरता। भारत ने विश्व cricket को एक से बढ़कर एक बल्लेबाज दिए, लेकिन जहां तक बात हो स्पिन गेंदबाजों की, इस देश ने कई दिग्गज स्पिनर भी दिए जो अकेले अपने दम पर मैच का रुख मोड़ देते थे। Chak De Cricket की खास पेशकश Chak De Clicks लेकर आया है एक ऐसे ही हैरतअंगेज भारतीय स्पिनर की जानी अनजानी और अनकही बातों को। भारत के इस लेग स्पिन गेंदबाज ने मात्र 19 साल की उम्र में अपने टेस्ट डेब्यू पर वेस्टइंडीज जैसी तगड़ी टीम के खिलाफ दोनों पारियों में आठ आठ विकेट लेकर सनसनी मचा दी थी। Chak De Clicks के आज के अंक में बात होगी भारतीय टीम के पूर्व leg spinner narendra hirwani के बारे में। narendra hirwani को उनके शानदार रिकॉर्ड ब्रेकिंग टेस्ट डेब्यू के लिए याद किया जाता है। भारत के लिए सिर्फ 17 टेस्ट और 18 वनडे खेलने वाले narendra hirwani ने अपने टेस्ट डेब्यू पर दोनों पारियों में आठ आठ विकेट लिए थे, यानी मैच में कुल 16 विकेट, जो कि एक विश्व रिकॉर्ड है। ऑस्ट्रेलिया के बॉब मेसी के बाद हिरवानी दुनिया के दूसरे खिलाड़ी थे जिन्होंने टेस्ट अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू पर 16 विकेट चटकाए थे। बॉब मेसी ने 1972 में लॉर्ड्स में इंग्लैंड के खिलाफ अपने टेस्ट डेब्यू की दोनों पारियों में आठ आठ विकेट लिए थे। मैच फिगर था एक सौ सैंतीस रन देकर 16 विकेट। हिरवानी ने 16 साल बाद फिर से इतिहास दोहराया। हिरवानी और मेसी के डेब्यू में बस इतना ही अंतर था कि हिरवानी ने मेसी से एक रन कम खर्च किए थे। वेस्टइंडीज के खिलाफ उस मैच में narendra hirwani का आंकड़ा था 136 रन देकर 16 विकेट। लेकिन इतने शानदार डेब्यू के बावजूद वो भारत के लिए ज़्यादा मुकाबले क्यों नहीं खेल पाए? आखिर क्या वजह रही कि इतने शानदार leg spinner का करियर सिर्फ 17 टेस्ट मैचों का ही रहा? बताएंगे इस वीडियो में। narendra hirwani का जन्म 18 अक्टूबर 1968 को गोरखपुर के एक संपन्न परिवार में हुआ था। वो सिंधी हिंदू थे। उनके पिता एक ब्रिक फैक्ट्री के मालिक थे। हिरवानी किशोरावस्था में ही इंदौर शिफ्ट हो गए थे और मध्य प्रदेश के क्रिकेटर संजय जगदले के मार्गदर्शन में ग्राउंड के बगल में ही एक कमरे में रहने लगे। कोच जगदले ने हिरवानी में छिपे एक बेहतरीन लेग स्पिन गेंदबाज को पहचान लिया था, इसीलिए वो उनकी गेंदबाजी पर काम करने लगे और देखते ही देखते हिरवानी ने मध्य प्रदेश की तरफ से अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू कर लिया। तब वो सिर्फ 16 साल के थे। उन्नीस सौ चौरासी पचासी रणजी सीजन में narendra hirwani ने अपने डेब्यू मैच में फाइव विकेट हॉल पूरा कर लिया। इसके बाद अगले सीजन में भी हिरवानी की गेंदबाजी बेहतर होती चली गई। इसी दौरान अंडर 19 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में हिरवानी ने 23 विकेट लेकर कमाल कर दिया।
लेकिन उनको ब्रेक मिला उन्नीस सौ सतासी अठासी वेस्टइंडीज के भारत दौरे के दौरान, जब उन्होंने इंडिया अंडर 25 की तरफ से खेलते हुए मैच की दूसरी पारी में छह विकेट चटका दिए थे। इसी के बाद उनको भारत की टेस्ट अंतर्राष्ट्रीय टीम से बुलावा आ गया। वर्ष था 1988, वेस्टइंडीज की टीम भारत दौरे पर आई थी। मद्रास में खेले गए सीरीज के अंतिम टेस्ट मैच में narendra hirwani ने अपना टेस्ट अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू किया था। भारत ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करते हुए पहली पारी में कपिल देव के शतक की बदौलत तीन सौ बयासी रन बनाए। विवियन रिचर्ड्स की अगुवाई वाली वेस्टइंडीज के बल्लेबाजी क्रम के लिए यह स्कोर कुछ नहीं था, लेकिन 19 साल के हिरवानी ने ऐसी जिगरबाजी दिखाई कि बड़े-बड़े दिग्गज धूल चाटने लगे। narendra hirwani ने विवियन रिचर्ड्स को गुगली पर बोल्ड कर दिया। इसके बाद तो बस हिरवानी ही हिरवानी थे। वेस्टइंडीज की टीम सिर्फ एक सौ चौरासी रनों पर ढेर हो गई। हिरवानी ने 18.3 ओवर में इकसठ रन खर्च करते हुए आठ विकेट झटके थे। भारत ने दूसरी पारी में 217 आठ विकेट के नुकसान पर पारी घोषित कर दी और वेस्टइंडीज को 416 रनों का लक्ष्य दिया। लेकिन वेस्टइंडीज के बल्लेबाजों के पास हिरवानी का कोई तोड़ नहीं था। वो एक एक कर हिरवानी का शिकार बनते चले गए और हिरवानी ने मैच की दूसरी पारी में भी आठ विकेट चटका लिए और अनूठा रिकॉर्ड बना दिया। वेस्टइंडीज की मजबूत टीम एक युवा स्पिनर के सामने धराशाही हो गई। पूरी टीम दूसरी पारी में 160 रनों पर सिमट गई और भारत ने मुकाबला 255 रनों से जीत लिया। हिरवानी को उनकी शानदार गेंदबाजी के लिए प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। narendra hirwani डेब्यू टेस्ट में 16 विकेट लेने वाले दुनिया के सिर्फ दूसरे गेंदबाज बन गए। इसके अगले साल न्यूजीलैंड के खिलाफ भी घरेलू सीरीज में narendra hirwani ने सफलता के झंडे गाड़े। स्पिन के साथ ही पिच पर हिरवानी ने तीन टेस्ट मैचों में 20 विकेट चटकाए। उनके पार्टनर अरशद आयूब ने भी 21 विकेट चटकाए थे। अपने करियर के चार टेस्ट मैचों में हिरवानी के नाम 36 विकेट दर्ज थे, जो किसी भी गेंदबाज द्वारा करियर के किसी स्टेज में सबसे अधिक था। विकेट चटकाने की अद्भुत क्षमता को देखते हुए हिरवानी को भारत ने वनडे टीम में भी मौका दिया और हिरवानी ने वहां भी निराश नहीं किया। उन्नीस सौ सतासी उन्नीस सौ सतासी अठासी शारजाह कप, जो कि एक त्रिकोणीय श्रृंखला थी, narendra hirwani ने तीन मैचों में दस विकेट चटका लिए थे। इस दौरान वो भारत के पहले गेंदबाज बने जिन्होंने लगातार तीन वनडे मैचों में चार विकेट लिए थे। हिरवानी टूर्नामेंट के प्लेयर ऑफ द सीरीज बने थे। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन उन्नीस सौ नवासी नब्बे में जब भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज का दौरा किया था, हिरवानी के करियर ने एक टर्न ले लिया। बल्लेबाजों ने हिरवानी के खिलाफ आक्रामक रुख अख्तियार किया। पोर्ट, पोर्ट ऑफ स्पेन, जहां की विकेट स्पिनरों को मदद कर रही थी, हिरवानी ज्यादा कुछ नहीं कर पाए। इस दौरे ने हिरवानी के करियर को गहरा चोट पहुंचाया। इसके बाद अपने इंटरनेशनल करियर में उन्हें थोड़े बहुत सफलता ही मिले। हिरवानी बल्लेबाजों को परेशान करने के लिए हवा में काफी धीमे थे, वैसे विकेटों को छोड़कर जहां गेंद को साफ टर्न मिलती थी। हिरवानी ने इसके बाद एक और यादगार प्रदर्शन किया। उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे वर्ल्ड सीरीज के अंतिम लीग मैच में वेस्टइंडीज को हराने के बाद ही भारत फाइनल के लिए क्वालिफाई कर सकती थी।
हिरवानी ने भारत को फाइनल में पहुंचाने में बड़ी भूमिका निभाई थी। narendra hirwani ने ब्रायन लारा को अपने फ्लिपर में फंसाया और स्टंप करा दिया, फिर रिची रिचर्डसन को लेग स्पिन से एलबीडब्ल्यू करा दिया, लेकिन ये उनको वर्ल्ड कप टीम में जगह दिलवाने के लिए काफ़ी साबित नहीं हुए। इसके चार साल बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में हिरवानी को दूसरा मौका मिला। बारिश से बाधित मैच में हिरवानी ने उनसठ रन देकर छह विकेट चटकाए थे। उन्नीस सौ छियानवे में वो इंग्लैंड दौरे पर गए और इसके बाद घर में दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध दो और टेस्ट मैच खेले। इसके बाद भारत की टेस्ट टीम में हिरवानी को दोबारा मौका नहीं मिल पाया। 2001 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ घरेलू सीरीज में उनको स्क्वाड में तो शामिल किया गया, लेकिन वो कभी प्लेइंग इलेवन में स्थान नहीं बना पाए। इस सीरीज के बाद हिरवानी प्रेस में गए और टीम में नहीं चुने जाने के कारण भारतीय कप्तान सौरभ गांगुली की जमकर आलोचना की। डोमेस्टिक cricket में narendra hirwani एक प्रमुख गेंदबाज बने रहे। रणजी ट्रॉफी में उन्होंने मध्य प्रदेश के लिए 400 से ज़्यादा विकेट चटकाए। 2005-6 सीजन के अंत में हिरवानी ने फर्स्ट क्लास cricket करियर को अलविदा कह दिया। उन्होंने cricket खेलना तो छोड़ा, लेकिन cricket से खुद को दूर नहीं रख पाए। 3 सितंबर 2014 को मध्य प्रदेश cricket एसोसिएशन के Ranji trophy tournament selection committee के चेयरमैन के रूप में narendra hirwani ने काम करना शुरू किया। बाद में उनको नेपाल नेशनल cricket टीम के डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया था। 1990 में इंग्लैंड के खिलाफ द ओवल में खेले गए एक टेस्ट मैच के दौरान narendra hirwani ने बिना रुके उनसठ ओवर गेंदबाजी की थी और ऐसा करके उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। narendra hirwani ने भारत के लिए 17 टेस्ट मैचों की 28 पारियों में छियासठ विकेट लिए, जबकि 18 वनडे मैचों में 23 विकेट उन्होंने झटके। narendra hirwani ने एक सौ सड़सठ फर्स्ट क्लास मुकाबलों में 732 विकेट हासिल किए हैं। वहीं 70 लिस्ट ए मैचों में उन्होंने 75 विकेट अपने नाम किए। किसी टेस्ट अंतर्राष्ट्रीय मैच में 10 विकेट लेने वाले वो भारत के सबसे युवा गेंदबाज हैं। 19 साल 85 दिनों की उम्र में हिरवानी ने वेस्टइंडीज के खिलाफ ये कारनामा किया था। narendra hirwani के एक बेटे हैं जिनका नाम मिहिर हिरवानी है। narendra hirwani ने अपने टेस्ट डेब्यू पर 16 विकेट लिए थे और शायद यही उनके करियर का दुर्भाग्य भी बन गया। लोग उनसे हर मैच में वैसे ही प्रदर्शन की उम्मीद करने लगे। वो उम्मीद पर खरे भी उतरे। ऐसा नहीं हुआ कि डेब्यू मैच के बाद उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन नहीं किया या उनकी गेंदबाजी खराब हो गई, लेकिन उम्मीदों के बोझ तले दबे हिरवानी को खराब प्रदर्शन का तुरंत दंड भी मिल गया। वेस्टइंडीज दौरे पर सिर्फ एक टेस्ट सीरीज में निराशाजनक प्रदर्शन के कारण उनको टीम से ड्रॉप कर दिया गया और इसके बाद उन्हें सिर्फ दो मौके ही दिए गए। आपके अनुसार narendra hirwani को टीम से ड्रॉप करने के पीछे क्या वजह रही होगी, कमेंट में हमें जरूर बताएं। Chak De Cricket की पूरी टीम narendra hirwani के उज्जवल भविष्य की कामना करती है। cricket के ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो और खबरों के लिए फॉलो करें हमारा पेज। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें। अगले अंक में फिर मिलेंगे एक और स्टोरी के साथ, एक और खिलाड़ी के साथ। अभी दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।